हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका। तो आज हम बात करेंगे adani total gas की और अच्छी खासी गिरावट रही, सपोर्ट को तोड़ा, जिसका अंदेशा एक संभावना जो है लग रही थी। दो दिन पहले भी, तीन चार दिन पहले भी जब मैंने बोला था कि ये स्ट्रेंथ की कमी यहाँ पर लग रही है। हाँ, इसके अंदर एक चीज़ बोली थी कि अगर कुछ पॉजिटिव सरप्राइज न्यूज़ आती है, सरप्राइज न्यूज़, तो मतलब कि तेज़ी आ सकती है। लेकिन अगर टेक्निकल चार्ट की अगर बात करें तो मतलब कि एक करेक्शन की संभावना दिख रही है। कल ही इसके ऊपर हमने जो है एमएसीडी का इंडिकेटर लगाया था, वहाँ पर भी एक बेरिश क्रॉसओवर इस तरीके का, ये बेरिश क्रॉसओवर होने की संभावना यहाँ पर लग रही थी। आज सवेरे भी हमने वीडियो बनाया, तब भी बोला था कि ये तब तो मतलब कि बेरिश क्रॉसओवर हो चुका था। आप वो सभी वीडियोस को देख सकते हैं। और सपोर्ट के लेवल क्या बताए थे ये आप ज़रा देखिए, नौ सौ पच्चीस रुपये। आज सवेरे भी बोला था, मतलब कि जो नए व्यूअर्स है वो देख सकते हैं, नौ सौ से नौ सौ पच्चीस, पहले ही नौ सौ पच्चीस से यहाँ पर जो है इसने नौ सौ छब्बीस के आसपास का सपोर्ट लिया, उसके बाद एक अच्छा खासा बाउंस बैक भी आया। तो अब आगे देखते हैं कि ये कहाँ तक जा सकता है। पहले तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना दोस्तों अगर आप नए हैं इस चैनल के ऊपर। इस adani total gas के ऊपर और कुछ अदानी के शेयर के ऊपर डेली टेक्निकल चार्ट के ऊपर हम एनालिसिस करते हैं। आज की बात करें तो फाइव और नाइन डेज के मूविंग एवरेज के नीचे इसने क्लोजिंग दी है। पहले तो आज के कारोबार की बात कर लेते हैं तो वॉल्यूम कैसा रहा, तकरीबन जो है तेरह लाख के आसपास की डिलीवरी उठी। परसेंटेज के अंदर देखेंगे तो थोड़ी सी कम है, अड़तीस परसेंट की डिलीवरी उठी है। और यहाँ पर अभी देखें, यहाँ पर एक चीज़ और मैं बताना चाहूँगा, जैसे कि आप देख सकते हैं कि सिर्फ थर्टी एट परसेंट की आज डिलीवरी उठी है। तो कई लोग इसके अंदर इंट्राडे भी करते हैं, आज भी कई लोगों ने जो है किया होगा, यहाँ पर बेच कर यहाँ पर मतलब कि ख़रीदा होगा या फिर यहाँ पर लो एक बनाया, उसके बाद मतलब कि वहाँ पर भी खरीद लिया होगा। तो वो एक मतलब कि इंट्राडे भी इसके अंदर होता है। कई लोग इसके अंदर कहते हैं कि इंट्राडे करते हैं या नहीं, मतलब कि वो बात है, खैर वो तो बात की बात है। लेकिन एक चीज़ यहाँ पर भी आप, आपको कुछ नया सीखने को मिल सकता है। जैसे ही यहाँ पर टिक किया हुआ है नौ सौ चौरानवे रुपये के आसपास का प्राइस, इस कैंडल को ज़रा देखिए, ये बड़ी वाली कैंडल, पंद्रह मिनट की कैंडल है ये। जैसे ही कोई स्टॉप जो सपोर्ट वो जो है टूटता है, उसके बाद जो है कई लोगों के स्टॉप लॉस भी ट्रिगर होने की संभावना रहती है। और ये देखिए यहाँ पर सीधा उसके बाद नौ सौ छब्बीस रुपये के आसपास आया है, जैसे ये लेवल टूटा सिर्फ पंद्रह मिनट के अंदर अंदर ही, उसके बाद वापस से वहाँ से एक बाउंस बैक भी आया। तो ये भी इसलिए मैंने कई बार बोला है कि जो सपोर्ट और रजिस्टर होता है काफ़ी यूजफुल रह सकते हैं। और मैंने बोला था हज़ार रुपये से लेकर नौ सौ अस्सी का जो जोन है ये काफ़ी अच्छा, मतलब कि एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट इसके लिए बन सकता है। अगर इसको तोड़ता है तो नौ सौ पच्चीस से नौ सौ रुपये तक जाने की इसकी संभावना रह सकती है। और नौ सौ रुपये के आसपास इसको एक अच्छा सपोर्ट भी मिल सकता है, क्योंकि वहाँ पर फिफ्टी परसेंट का रिट्रेसमेंट है। अभी इसकी भी हम बात करेंगे। जैसे कि यहाँ पर वीकली चार्ट के ऊपर हम देखें तो जिनको नहीं पता उनको मैं बता दूँ, यहाँ से रैली की शुरुआत हुई थी पाँच सौ तीस रुपये से लेकर एक राउंड फिगर नंबर यहाँ पर बोल रहा है, बोल रहा हूँ कि थोड़ा बहुत मतलब कि ऊपर नीचे भी हो सकता है। यहाँ पर अगर देखेंगे तो तकरीबन बारह सौ पचपन, बारह सौ अट्ठावन के आसपास का एक हाई बनाया था। तो मतलब कि तकरीबन अगर देखिएगा गिनती करेंगे तो सात सौ बीस रुपये के आसपास या फिर सात सौ बीस, सात सौ तीस रुपये के आसपास की एक ये रैली आई। अब इसका अगर फिफ्टी परसेंट का रिट्रेसमेंट देखें तो तकरीबन वो होता है तीन सौ साठ रुपये के आसपास।
बारह सौ पचास या बारह सौ साठ जो भी इसने यहाँ पर हाई बनाया था उसके अंदर से अगर ये तीन सौ साठ रुपये माइनस करे तो राउंड फिगर अगर नंबर देखे एक नौ सौ रुपये के आसपास का एक जो है ये जोन होता है प्राइस की बात करें तो यहाँ पर इसको एक अच्छा सपोर्ट मिल सकता है। और आज भी अगर देखेंगे तो उस लेवल से थोड़ा सा ऊपर इसने सपोर्ट लिया फिलहाल। और फाइव वीक का मूविंग एवरेज जो कि अब नौ सौ दो रुपये हो चुका है, सवेरे कुछ और था, थोड़ा सा उसके अंदर भी जो है ये चेंजेस आया है, ये प्राइस के अंदर थोड़ी सी कमी है इसकी वजह से, वो वीडियो भी आप देख सकते हैं। अब बड़ी मूविंग एवरेज लगाई, जैसे कि मैंने बोला था कि ये जो है जब तक इन दोनों ही मूविंग एवरेज के ऊपर ये नहीं निकलता तब तक तेज़ी की संभावना कम रह सकती है, इसके ऊपर नहीं बन पाया। अब इस ये वीकली चार्ट है, इस हफ्ते अगर देखें तो ये अभी संभावना नहीं लग रही है कि अब इसके ऊपर जाए एक हज़ार सत्तर और ग्यारह सौ रुपये के आसपास का भाव, ये मतलब कि शॉर्ट टर्म की बात है। और सपोर्ट की बात करें तो वो भी यहाँ पर बताया था, ये भी आप देख सकते हैं दो सौ दिनों का मूविंग एवरेज आज इसको तोड़ा है। और एक चीज़ है, पिछले दिनों में जब ये यहाँ पर था, यहाँ पर था, मैंने बोला था काफ़ी जो है ये भी एक लर्निंग की, सीखने की बात है कि ये जो बड़ी मूविंग एवरेजेस होती है अगर उसको काफ़ी दिनों बाद जो है इसने क्रॉस किया था ऊपर की तरफ, अब ऐसी संभावना मतलब कि तभी मैंने बोला था कि एक संभावना रह सकती है कि एक बार इसको जो है रिटेस्ट करने ये आ सकता है, क्योंकि ये काफ़ी दिनों बाद जो है ये दो सौ दिनों का मूविंग एवरेज को तोड़ा था। और आज भी बिल्कुल यहाँ पर भी इसने इस लेवल के आसपास सपोर्ट लिया और आज इसने इसको तोड़ा है, मतलब तो ये काफ़ी जो है एक इंपॉर्टेंट एक मूविंग एवरेज रह सकती है, दो सौ दिनों का मूविंग एवरेज। आज इसको तोड़े तोड़ के थोड़ा सा नीचे आया है। और ये जो इक्कीस दिनों का मूविंग एवरेज है ये भी मैंने बोला था काफ़ी इंपॉर्टेंट रह सकता है, जब तक इसके ऊपर बरकरार है तब तक ऐसा लग रहा है कि स्ट्रेंथ जो है वो बनी हुई है, ये जो इसके अंदर रैली आई है। अब इस लेवल के आसपास थोड़ा सा थोड़ा ऊपर नीचे भी हो सकता है इक्कीस दिन का मूविंग एवरेज, क्योंकि ये भी हर दिन जो है चेंज होता रहता है। अभी नौ सौ सात के आसपास है, मतलब कि नौ सौ रुपये के आसपास है, तो नौ सौ रुपये का जो जोन है काफ़ी एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बन सकता है। और ये लीजिए, ये है एम ए सी डी। अब इसको यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो बेरिश क्रॉसओवर हो चुका है और थोड़ा सा और थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग हुआ है। यहाँ पर अगर आप देखेंगे ये कर्व की अगर बात करें, सवेरे अगर देखेंगे नीचे में ये बार को देख सकते हैं, ये छोटा बार था, ये रेड कलर का बार अभी जो है थोड़ा सा बड़ा हुआ है, लेकिन ज़्यादा बड़ा नहीं हुआ, ये मतलब कि थोड़ा सा अच्छा रहा। यहाँ पर भी फिर भी आप देख सकते हैं ये जो बेरिश क्रॉसओवर है ये इस तरीके का हुआ। अगर ये इस तरीके का हल्का सा हुआ होगा होता तो मतलब कि ये जो है थोड़ी सी ये गिरावट की संभावना कम रहती। मतलब कि मैंने जैसे कि बोला था पंद्रह बीस रुपये भी अगर थोड़ा सा गिरावट आती है तो थोड़ी सी आगे गिरावट की संभावना कम रह सकती है। लेकिन अभी ये थोड़ा सा मतलब कि एक ज़्यादा बेरिश क्रॉसओवर हुआ, एक स्ट्रॉन्ग बेरिश क्रॉसओवर हुआ ऐसा लग रहा है, लेकिन ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं, मीडियम स्ट्रॉन्ग। तो अभी ऐसा लग रहा है कि अब इसको थोड़ा सा शॉर्ट टर्म की बात करें तो ऊपर जाने में थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है। पहले जो इसका सपोर्ट था जैसे कि नौ सौ अस्सी रुपये से लेकर हज़ार रुपये का जोन, अब ये जो है थोड़े शॉर्ट टर्म की बात करें तो यहाँ पर इसको रजिस्टेंस फेस करना पड़ सकता है, अगर बाउंस बैक आता है तब की बात है। और ये इसके ऊपर भी हम जो है एम ए सी डी के ऊपर भी अब डेली जो है चर्चा करेंगे। और कल ही अगर आप देखेंगे इसके अंदर ये सिग्नल मिल रहा था बेरिश क्रॉसओवर का, जैसे कि ये जो बार है ये छोटे छोटे हो रहे थे, ये जो यहाँ पर आप देखें तो, और कल जो है ये बार एकदम से छोटा था और आज के दिन ये बेरिश क्रॉसओवर होने की संभावना थी इसके अंदर, ऐसा लग रहा था। आगे देखते हैं डेली चार्ट के ऊपर बोलिंजर बैंड, इसके ऊपर भी हमने चर्चा की थी कि ये जो है काफ़ी यूज़फुल इंडिकेटर रह सकता है और आप खुद देख सकते हैं इसकी मिडल लाइन ऑलमोस्ट नौ सौ रुपये के आसपास आ चुकी है, तो यहाँ पर ये इसको सपोर्ट मिल सकता है। शॉर्ट टर्म की बात करें तो ऊपर में रेजिस्टेंट जो ये ऊपरी लाइन है, और ये ज़रा देखिए, बोला था कि यहाँ पर ये अभी ऊपर जा रही है लाइन और ये कर्व ले सकती है और बिल्कुल अभी ये कर्व इसने ले चुका है। तो थोड़े दिन में अगर थोड़े दिन की बात करें तो इसी रेंज के अंदर ये घूम सकता है, ऐसा लग रहा है अभी। और निचली लाइन जो निचली लाइन नहीं, मिडिल लाइन के आसपास ये आ चुका है, तो वो जो है नौ सौ रुपये के आसपास है, तो वहाँ पर इसको एक अच्छा सपोर्ट मिल सकता है। वैसे अभी ये थोड़ा इससे दूर है, नौ सौ साठ के ऊपर थोड़ी सी इसने थोड़ी सी ऊपर क्लोजिंग दी है आज के दिन, नौ सौ पच्चीस के आसपास इसने सपोर्ट लिया। वीकली चार्ट के ऊपर भी बोलिंजर बैंड यहाँ पर देख लेते हैं, तो एक इसके अंदर भी जो है इसकी ऊपर की लाइन है। पिछले हफ्ते अगर देखेंगे तो ये बोलिंजर बैंड के ऊपर बंद, इसके बाहर बंद हुआ था, पूरी की पूरी इसकी जो ये कैंडल बनी थी बोलिंजर बैंड के बाहर, मतलब ऊपर की तरफ। अब यहाँ पर ये जो इसकी ऊपरी लाइन है इसके नीचे आया है, इसके अंदर आया है, तो ये थोड़ा सा मतलब कि इसका मतलब, और चर्चा की थी कि बोलिंजर बैंड के अंदर जो है एक संभावना रहती है कि ज़्यादा दिन तक कोई भी शेयर मतलब कि बोलिंजर बैंड के बाहर नहीं रह सकता है, मतलब कि ऊपरी लाइन जो हो है और निचली लाइन हो, और ये मतलब कि वीकली चार्ट है, वो डेली चार्ट हो या वीकली चार्ट हो। यहाँ पर अगर आप देखेंगे कि पिछले हफ्ते जो है ये कैंडल बोलिंजर बैंड के ऊपर बनी थी, जो इसकी ऊपरी लाइन है इसके बाहर बनी थी। अब इस हफ्ते जो है इसके अंदर आ चुकी है, नौ सौ साठ का प्राइस है, एक हज़ार और ग्यारह के आसपास की इसकी ऊपरी लाइन है, और मुझे ऐसा लग रहा है कि इसके अंदर ही ये बंद हो सकती है। अभी दो दिन बाकी है इस हफ्ते की बात करें। अब इसके आर एस आई की बात करें तो 59 के आसपास आ चुका है, थोड़ा सा कूल डाउन हुआ है। यहाँ पर अच्छा खासा एक इसके अंदर जो है ओवरबॉट जोन में था, उसके बाद ये काफ़ी दिनों तक यहाँ तक आया और आज जो है इसके अंदर और थोड़ी सी गिरावट आई, 59 के आसपास आया है। अभी भी ये न्यूट्रल कंडीशन में ऐसा लग रहा है। तो अब इसके जो है सपोर्ट और रजिस्टेंस देख लेते हैं जो कि काफ़ी यूजफुल रह सकते हैं। कल वापस से लाइव मार्केट के अंदर भी इसके ऊपर चर्चा होगी कि बाउंस बैक अगर आता है तो कहाँ तक जा सकता है, गिरावट और होती है तो कहाँ तक आ सकता है। साथ ही साथ मैंने अभी कम्युनिटी पोस्ट को भी आप जो, जो है देखा ज़रूर करें। निफ्टी के ऊपर भी हमने दो दिन पहले जो है वीडियो बनाया था कि तब निफ्टी जिस लेवल के ऊपर था, मैंने बोला था कि अगर यहाँ से गिरावट आती है तो कहाँ तक जा सकता है, और अगर तेज़ी थोड़ी सी बाउंस बैक ये कंटिन्यू रहती है तो बोला था निफ्टी के अंदर इक्कीस हज़ार और एक छः सौ का लेवल, ये काफ़ी जो है स्ट्रॉन्ग इसका रजिस्टेंट बन सकता है, और बिल्कुल वही हुआ। वहाँ से सपोर्ट जो बोला था वो भी आप देख सकते हैं, वो वीडियो अभी भी मौजूद है, इक्कीस हज़ार एक सौ पचास के आसपास, शायद आज उसने जहाँ तक मुझे याद है उस लेवल के आसपास क्लोजिंग दी है। खैर फिलहाल यहाँ पर हम देखें तो 960 का प्राइस है, तो अभी फिलहाल अभी देखें तो इसका जो सपोर्ट पहले तो हम देख लेते हैं। जैसे कि हमने देखा ये 925 का जोन, तो सवेरे भी इसके ऊपर हमने चर्चा की थी कि अभी शॉर्ट टर्म की बात करें तो नौ सौ पच्चीस रुपये से लेकर नौ सौ रुपये जो है एक दो अच्छे यहाँ पर रजिस्टेंट दिख रहे हैं, और दस पंद्रह रुपये इस सपोर्ट के ऊपर नीचे भी रख सकते हैं because of volatility. कई बार जो है वोलेटिलिटी थोड़ी सी ज़्यादा रहती है। अब अगर रजिस्टेंट की बात करें, बाउंस बैक की बात करें, तो यहाँ पर जो बाउंस बैक अगर रजिस्टेंट है डेफिनेटली नौ सौ अस्सी रुपये से लेकर एक हज़ार रुपये का लेवल यहाँ पर दिख रहा है। ये रेंज पहले की सपोर्ट थी। अब जो है अगर इसके ऊपर भी निकलता है तो जो है एक हज़ार बीस रुपये से लेकर दूसरी अगर इसकी रेंज देखें तो एक हज़ार और पचास का लेवल है। तो इन दोनों ही रजिस्टेंट के ऊपर भी आप जो है चाहे तो नज़र रख सकते हैं। और ये बात हो रही है शॉर्ट टर्म की। तो आज के वीडियो में इतना ही। इसके बाद के भी वीडियो ज़रूर देखिए, अदानी एनर्जी सॉल्यूशन और अदानी enterprise, Adani green energy, Adani power, वो सभी वीडियोस भी आएंगे। तो आज के वीडियो में इतने ही। अगर अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। और एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर जो कि मैं हमेशा देता हूँ, आप कोई भी ट्रेड ले उससे पहले अपनी रिसर्च करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले, उसके बाद ही कोई डिसीजन ले। डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मेचोरिटी के साथ खुद ही ले। वीडियो में एजुकेशन पर्पस के लिए बनाए, मेरी तरफ से कोई भी बाय सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you.